नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेश शुक्ला और मेरे चैनल Dr Jyotish में आपका स्वागत है। अभी तक जो हम लोग योग पढ़ रहे थे कि राहु से संबंधित, धन से संबंधित, बहुत लोगों की क्वेरी थी कि सर उनका मकान बनेगा, ज़मीन खरीद पाएँगे या नहीं खरीद पाएँगे, तो कोई ऐसा योग होता है? हाँ, ये योग भी होता है कि ज़िंदगी भर आप किराए के मकान में रहेंगे या दो से तीन मकान या बहुत सारे मकान बना लेंगे, इसका भी योग है। तो फिर मैं कहूँगा कि रटने की ज़रूरत नहीं है, समझने की ज़रूरत है। जो चौथा स्थान होता है, ये चौथा स्थान है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, चौथा स्थान भूमि का, मकान का, गाड़ी का होता है। लेकिन ये गाड़ी पे नियम लागू नहीं होगा, न माँ से संबंधित माँ पे लागू होगा, ये केवल भूमि पर ही लागू होगा। तो आप उन चीज़ों को देखिए जो मैं इसमें समझाने जा रहा हूँ। अगर वो भाव आपके, वो राशियाँ, वो ग्रह मजबूत हैं तो आपके बहुत से मकान बनेंगे। अगर मजबूत नहीं हैं तो हो सकता है आप ज़िंदगी भर किराए के मकान में रहें। हो सकता है आपके पास बहुत सा पैसा हो, धन संपदा हो, ये भी हो सकता है, लेकिन फिर भी आप मकान ना खरीद पाएँ। मकान के लिए, ज़मीन के लिए आप पैसा दें और पैसा कहीं फंस जाए, तो आप इन ग्रहों को देखिए, इन चीज़ों को देखिए। तो जो चौथे हाउस का कारक है, भूमि का, सॉरी, चौथे हाउस का तो कारक तो चंद्रमा है, जो भूमि का कारक है वो प्राथमिकता में है मंगल। मैं भूमि का बार-बार कारक कह रहा हूं, मैं चौथे हाउस का कारक नहीं कह रहा हूं। चौथे हाउस का कारक चंद्रमा है, मैं भूमि का भवन का कारक कह रहा हूं। तो प्राथमिकता में मंगल उसका कारक है, और जो दूसरा कारक है वो है शनि, यानी उपकारक।
यानी मंगल आपका मजबूत होना चाहिए और सेकेंडरी में आपका आता है शनि। दोनों मजबूत है तो आपके बहुत से मकान बनेंगे। अब इसके बाद क्या-क्या चीज़ें देखनी होती हैं, इसके बाद हमको जो चौथे घर में राशि है उसके स्वामी को देखना होता है। अभी मैं एक कुंडली बनाऊंगा तो उससे समझाऊंगा। चौथे घर में जो राशि है उसके स्वामी को देखना होता है, जो लग्न में राशि है उसके स्वामी को देखना होता है। तो लग्न की राशि का स्वामी, चौथे हाउस की जो राशि है उसका स्वामी, चतुर्थेस्थ जिसको हम लोग कहते हैं, इसको हम लोग लग्नेश कहते हैं। जो लग्न की राशि है उसका स्वामी लग्नेश, उसका स्वामी चतुर्थेश, चौथे भाव की राशि का स्वामी, और मंगल और शनि। अगर इन चारों का ही रिलेशन हो जाए तो आपके हर शहर में एक एक मकान हो जाएंगे। ये दोनों भी मजबूत होने चाहिए। मंगल शनि मजबूत नहीं है, मंगल को भूमिपुत्र भी कहा जाता है। मंगल शनि मजबूत नहीं है, लग्नेश मजबूत है आपका, तो मकान बनाने की संभावना कम हो जाती है। पैसा हो सकता है आपके पास रहे, पैसा कहीं लगाएं और पैसा फंस जाए, क्योंकि मेरे पास इस तरह की कुंडलियाँ आती रहती हैं, जो लोग पूछते हैं तो पैसा उनका कहीं फंस गया। ज़मीन के लिए पैसा, बाकी पैसा नहीं फंसेगा, ज़मीन के लिए अगर ये चीज़ें मजबूत नहीं है तो ज़मीन के लिए पैसा देंगे पैसा फंस जाएगा, मकान के लिए पैसा देंगे पैसा फंस जाएगा। तो इस चीज़ को देखना पड़ता है। तो मैं एक कुंडली बना रहा हूँ, उसको आप देखिए। ये उदाहरण कुंडली है, आपके में कुछ भी हो सकता है। मकर लग्न की कुंडली बना दी मैंने, इसका स्वामी है शनि, चौथे स्थान का स्वामी हो गया मंगल। तो अब जो है मैं कॉम्बिनेशन को बनाने जा रहा हूं। शनि हमने बैठा दिया दसवें स्थान में, शनि उच्च का हो गया, शनि बहुत मजबूत हो गया। मंगल को बैठा दिया लग्न में, मंगल भी उच्च का हो गया। अब देखिए रिलेशन होने लगा। मंगल की चौथी दृष्टि चौथे भाव पे पड़ रही है, एक दूसरे का रिलेशन हो गया। शनि की भी दृष्टि, शनि मजबूत है, चौथे भाव पे पड़ने लगी, संबंध एक दूसरे का बनने लगा। शनि की दसवीं दृष्टि, सेवेंथ, यहाँ सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, दसवीं दृष्टि मंगल पे पड़ने लगी, तो ये भी रिलेशन बनने लगा। तो इस स्थिति में जमीन आपको फायदा भी देगी, जमीन कहीं डाल देंगे, मकान कहीं खरीद के डाल देंगे, वो पैसा भी आपको देगा और आपके बहुत से मकान होंगे। एक चीज़ मैं और बताने जा रहा हूँ, इतना तो ये आपका भूमि भवन संबंधित इससे योग बन गया। पांचवा स्थान और नौवें स्थान का जो स्वामी होता है, अगर कहीं इनमें वो भी जुड़ जाए, पांचवें स्थान का देखिए एक दो तीन चार पांच, पांचवें स्थान का स्वामी शुक्र और नौवें का हो गया बुध। मेरे में बुध है, आपके में कुछ और हो सकता है। अगर वो भी इनसे रिलेशन कहीं बना लें तो समझ लीजिए हर शहर में आपका एक मकान होगा। कहीं से भी रिलेशन बना दीजिए। मान लिया बुध को यहां बैठा दिया, बुध को छोड़ दिया, मैंने शुक्र को ही बैठा दिया यहां, इसका भी रिलेशन हो गया। यानी पांचवें स्थान और नौवें स्थान का अगर यहां कहीं रिलेशन और बन गया, वहां तक वो योग खत्म हो गया है। ये मैं आपको एक्स्ट्रा चीज बता दे रहा हूं, नोट कर लीजिए कहीं पर, किसी कुंडली आए कोई पूछे तो देख लीजिए। अगर ये चीज़ें कमज़ोर हैं तो पैसा मकान वगैरह मत डालिए, पैसा फंस जाएगा आपका। तो पांचवें स्थान का स्वामी और नौवें स्थान का स्वामी, दोनों में से कोई एक नहीं भी होगा तब भी आप जमीन खरीद लेंगे। मंगल आपका कमजोर है तो आप जमीन कभी नहीं खरीद पाएंगे, पैसा फंस जाएगा। शनि सेकेंडरी है, मंगल मजबूत। और अगर इनका रिलेशन हो गया तो आप हर शहर में एक एक मकान बना लेंगे। जमीन से आपको पैसा भी मिलेगा, कहीं जमीन डाल दीजिए खरीद के, कोई कब्जा नहीं करेगा उस पर। मकान खरीद के डाल दीजिए, कोई ताला नहीं तोड़ेगा उसका।
तो ये मकान और भूमि से संबंधित योग था जो बहुत लोगों ने मुझसे पूछा था। तो इसी के साथ मुझको विदा दीजिए। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। जो आपकी क्वेरी है, ऑफलाइन तो लोग कुंडली लेके आते हैं, पूछते रहते हैं, ऑनलाइन भी आपकी जो क्वेरी है मैं आंसर देता रहता हूँ। हो सकता है थोड़ा देरी हो जाती है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो आप जो क्वेश्चन है वो पूछते रहिए। सर्दियों का दिन है, सेहत का अपनी ध्यान रखिए। नमस्कार।